नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4WIN में। रात के साढ़े नौ का है साथ और आइए करते हैं टीटी की बात। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कर रहे हैं Uptet और Ctet की तैयारी तो Study4WIN है सभी चैनल्स पे भारी, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली तीन वीडियोस मिलते हैं जो आपके Uptet और Ctet के लिए बहुत ही रामबाण है। शाम को साढ़े सात बजे डेली आपको मिलती है लाइव क्लास, रात में साढ़े नौ बजे आपको मिलता है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो अभी आप वीडियो देख रहे हैं, और सुबह दस बजे आपको मैम के द्वारा प्रिपेयर की हुई वीडियोस मिल रहे हैं जो आपके संस्कृत पे बेस्ड हैं। जो भी वीडियो सुबह मैम के आ रहे हैं सुबह दस बजे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियोस को आप बिल्कुल भी मिस मत करिए। लाइव क्लास रात के साढ़े नौ बजे का वीडियो, एक भी टाइमिंग के वीडियो मिस मत करिए। वीडियोस को आप लोग रेगुलरली देख लिए और कम्प्लीटली देखिए। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर्यावरण कार्य क्षेत्र और महत्व की। आज का ये जो वीडियो है ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक कम्प्लीटली देखिए, ठीक है। इसमें आपको बताया जाएगा कि पर्यावरण की किसने क्या परिभाषा दी है, पर्यावरण का क्या कार्य क्षेत्र है, क्या महत्व है, और छोटे-छोटे ऐसे फैक्ट्स आपको बताए जाएंगे जो आपके परीक्षा में आते ही आते हैं और आएंगे, क्योंकि NCERT ने जो अपना नया पैटर्न चेंज किया है अब उसी पैटर्न पर आपको वीडियोस मिल रहे हैं। तो बिना कोई देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इंपॉर्टेंट वीडियो, जिसमें सबसे पहले हम बात करने वाले हैं पर्यावरण की। तो देखते हैं पर्यावरण क्या है। पर्यावरण जल, वायु, भूमि, पशु, वनस्पति और मनुष्य सभी मिलकर पर्यावरण का निर्माण करते हैं। इनमें से प्रत्येक तत्व के अनुपात को इस प्रकार लिया जाता है कि वे पृथ्वी पर एकरूपता बनाए रखें, यानी इनमें से अगर एक भी तत्व आपका मिसिंग है या आपका तत्व एक सही अनुपात में नहीं है तो उसे हम पर्यावरण नहीं कहेंगे। पर्यावरण जो शब्द है वो फ्रांसीसी शब्द इन्वीरोनर से लिया गया है, जिसका अर्थ है पूरा परिवेश। बहुत बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है कि जो पर्यावरण शब्द है वो आपका कहाँ से लिया गया है या उसका उद्भव कहाँ से हुआ है, तो वो है आपका फ्रांसीसी शब्द है ये, वो है इन्वीरोनर, और जिसका अर्थ होता है आपका पूरा परिवेश, ठीक है। कई बार अर्थ भी पूछा गया है कि इस शब्द का अर्थ क्या है, तो शब्द इन्वीरोनर शब्द कहाँ का है, फ्रांसीसी शब्द है और इसका अर्थ है आपका पूरा परिवेश। पर्यावरण की दूसरी परिभाषा देखते हैं जो पर्यावरण की एग्जैक्ट डेफिनेशन है। पर्यावरण है क्या? पर्यावरण वास्तव में बाह्य परिस्थितियों का परिवेश है जो मनुष्य, पशु या पौधों के विकास, उसके रहन-सहन एवं कार्य करने की स्थिति आदि को प्रभावित करता है, ठीक।
अब हम बात करेंगे पर्यावरण की कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएँ की कि किसने पर्यावरण की क्या परिभाषा दी है। तो सबसे पहले बात करेंगे रॉस की। रॉस ने पर्यावरण की जो परिभाषा दी वो इस प्रकार है। पर्यावरण को किसी बाह्य बल के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जो हमें प्रभावित करता है। यानी रॉस ने पर्यावरण को एक बाह्य बल माना है, एक्सटर्नल फोर्स। ठीक, ये आपकी डेफिनेशन है रॉस के अनुसार। डगलस एवं हॉलैंड के अनुसार जो आपकी परिभाषा है पर्यावरण की वो ये है कि पर्यावरण शब्द सभी बाह्य ताकतों, प्रभावों व अवस्थाओं का वर्णन करने के लिए इस्तेमाल होता है जो सजीवों की जीवन प्रवृत्ति, व्यवहार एवं वृद्धि, विकास एवं परिपक्वता को प्रभावित करता है। यह आपकी परिभाषा है डगलस एवं हॉलैंड के अनुसार। अब बात करेंगे हम पर्यावरण के प्रकार की। ठीक, तो सामान्यतः जो पर्यावरण होता है वो होता है हमारा तीन प्रकार का होता है जो मनुष्य के व्यक्तित्व को प्रभावित करता है। पहला जो आपका पर्यावरण का प्रकार है वो है आपका प्राकृतिक या भौतिक। तो यह मूलतः भौगोलिक जलवायु एवं मौसम या भौतिक अवस्थाओं को दर्शाता है जिसमें जीव जंतु आपके निवास करते हैं। मानव जाति जलवायु परिस्थितियों से बहुत प्रभावित हुआ है। इसके अंतर्गत आकाश, जल, वायु, वनस्पति, पृथ्वी की सतह के नीचे तत्व एवं जीव जंतु आपके इसी प्राकृतिक या भौतिक पर्यावरण में आते हैं। यूरोपीय देशों के लोग सफ़ेद रंग के होते हैं जबकि अफ्रीकी लोग काले रंग के होते हैं। भौतिक पर्यावरण लोगों के शारीरिक बनावट को भी प्रभावित करता है। यानी कहीं कहीं आपने देखा है कि कहीं के लोग गोरे हैं, कहीं के लोग काले हैं, तो ये सब क्या वहाँ का जो पर्यावरण है, जो परिस्थितियाँ हैं, वो सब प्रभावित कर रही हैं। मानव की जो कार्य दक्षता है वो भी जलवायु पर निर्भर करती है। ठीक, दूसरे प्रकार का जो आपका पर्यावरण है वो आपका सामाजिक पर्यावरण। किसी व्यक्ति की सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक अवस्था उसके सामाजिक वातावरण के तहत आती है। इसमें समूह, समुदाय, समाज, समिति एवं मानवीय संबंधों द्वारा निर्मित सभी प्रकार की संस्थाएँ आती हैं। ठीक, तीसरे प्रकार का जो आपका पर्यावरण है वो है आपका सांस्कृतिक या मनोवैज्ञानिक यानी साइकोलॉजिकल। तो मनोवैज्ञानिक वातावरण हमें व्यक्ति के व्यक्तित्व को समझने में मदद करता है। सभी प्रकार की रस्में, रीति रिवाज, नैतिक कानून एवं किसी के व्यवहारिक प्रतिमान श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। यानी इसके जो आपके एग्जाम्पल है कि कहाँ कैसा है उससे संबंधित आपके प्रश्न परीक्षा में आते हैं कि अगर ये ये परिस्थितियाँ हैं तो किस प्रकार के पर्यावरण के अंतर्गत है वो। ठीक, इस प्रकार से प्रश्न आपका परीक्षा में आता है और इस बार तो आना ही आना है क्योंकि नया जो पैटर्न चेंज हुआ है आपको परिस्थिति पुस्तकों के आधार पर उसमें ये टॉपिक उन्होंने दिया हुआ है। अब बात करेंगे हम पर्यावरण संरचना की। तो पर्यावरण में आपके सजीव एवं निर्जीव दोनों वस्तुएं आती हैं, तभी आपका एक एनवायरनमेंट, आपका एक पर्यावरण कंप्लीट होता है। अतः इसकी संरचना भौतिक एवं जैविक दोनों होती है। अब देखते हैं भौतिक पर्यावरण क्या है।
भौतिक पर्यावरण यह आपका तीन श्रेणियों में वर्गीकृत है। सबसे पहला है ठोस, जो स्थल मंडल का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक, यानी पृथ्वी। हमारे नोट्स के लिए आप जो नंबर देख रहे हैं nine four nine six three six nine three five six, इस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल करके कांटेक्ट भी कर सकते हैं। और हमारे स्पेशल नोट्स जो आपके Uptet और Ctet में बहुत ही सहायक सिद्ध होंगे वो आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो बिना कोई देर किए इस नंबर पर कॉल करिए और व्हाट्सएप करिए और हमारे स्पेशल नोट्स एंड पीडीएफ को प्राप्त करके अपनी Uptet की और Ctet की तैयारी को बिल्कुल मजबूत करिए। तो सही चुनिए और अभी चुनिए। दूसरा है आपका द्रव, जो जलमंडल का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक। और तीसरा है आपका गैस या वातावरण, जो है आपका जलीय घटक। उन्हें पुनः छोटे-छोटे इकाइयों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे क्या पठार, तटीय, पहाड़, ग्लेशियर आदि। दूसरे तरीके का जो आपका पर्यावरण है वो है आपका जैविक पर्यावरण। इसके अंतर्गत आपके आते हैं वनस्पति यानी पादप और जंतु समूह यानी कि जानवर। इस प्रकार इस जैविक वातावरण में सभी जीव जंतु विभिन्न स्तरों पर मिलकर कार्य करके अपने सामाजिक समूह एवं संगठन का निर्माण करते हैं और यह जो प्रक्रिया है यह आपकी क्या आर्थिक वातावरण को जन्म देती है। पर्यावरण अध्ययन का क्षेत्र यानी पर्यावरण अध्ययन का क्षेत्र कहाँ कहाँ तक है, कहाँ कहाँ इसका स्कोप है, उसकी भी बात कर लेते हैं। तो पर्यावरण के प्रति सोच का आरंभ कुछ प्रमुख घटनाओं के घटित होने के कारण हुआ है। आज पर्यावरण के अध्ययन का क्षेत्र सिर्फ इसलिए हुआ है कि पर्यावरण खतरे ने मनुष्य को गंभीर परेशानियों में डाल दिया है। इसके क्षेत्रों का निम्न तरीके से सार प्रस्तुत किया जाता है। क्या क्या इसके क्षेत्र हैं? प्राकृतिक संपदा एवं उनकी समस्याओं का संरक्षण एवं सुरक्षा, जिसमें आपके क्या क्या आते हैं? जल, मृदा, वन, खनिज, बिजली एवं परिवहन। दूसरा है आपका इसका अध्ययन लोगों में क्षेत्र के विभिन्न अक्षय एवं गैर अक्षय संपदा के बारे में जागरूकता उत्पन्न करना है। तीसरा है आपका यह पर्यावरण में जैव विविधता की समृद्धि एवं पौधे, जंतु एवं सूक्ष्म जीवों की प्रजाति के खतरे के प्रति जरूरी जानकारी भी प्रदान करता है। यह वनस्पति एवं जंतु के प्रकारों एवं उनकी सुरक्षा के बारे में अध्ययन करता है। वीडियो अगर पसंद आ रहा है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। जो घंटी का निशान है उसको दबा दें, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलने लगे। अगला जो उसका क्षेत्र है वो है आपका अध्ययन हमें प्राकृतिक आपदाएं जैसे बाढ़, भूकंप, भूस्खलन यानी पृथ्वी का खिसकना, चक्रवात आदि के कारण एवं परिणाम को समझने एवं प्रदूषण एवं प्रभावों जैसे कि रेडियोधर्मी प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मृदा, जल, सामाजिक प्रदूषण को कम करने के उपायों में मदद करता है।
मानव और पर्यावरण के मध्य संबंध, पर्यावरण से संबंधित सामाजिक मुद्दे, पर्यावरण मुद्दों से संबंधित नीति एवं कानून तथा पर्यावरण संरक्षण, सुरक्षा एवं सुधार। तो ये सब जो है वो है आपका पर्यावरण का क्षेत्र। अतः उपलब्ध संसाधनों के उपयोग द्वारा आने वाली पीढ़ियों को एक सुरक्षित भविष्य प्रदान करने के लिए हमारे पर्यावरण को सुरक्षित रखना अति आवश्यक है। तो ये था दोस्तों आज का आपका पर्यावरण का इम्पोर्टेंट वीडियो। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए, जिससे और भी लोग लाभ प्राप्त कर सकें। ये जो नंबर देख रहे हैं इस पर कांटेक्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। नंबर पर कांटेक्ट करिए और हमारे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करिए, हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए, जिसके लिए केवल आपको दो सौ रुपये पे करने हैं। तो बिना कोई देर किए हुए अपनी सोच समझ से कार्य को आगे बढ़ाइए और अपने यूपी टेट में सफलता प्राप्त करिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। कल रात में फिर मिलते हैं साढ़े नौ बजे कुछ नए तथ्यों के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए सभी को ऑल द बेस्ट. अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, जमकर तैयारी करते रहिए, वीडियोस को रेगुलरली देखते रहिए। शुभ रात्रि, नमस्कार।